अच्छा, MCQs IAS 41. To which of the following items does, uh, 514 किन आइट-, किन आइटम्स के ऊपर IAS 41 लगता है? भाईजान जानवरों की फेयर वैल्यू चेंज हो गई तो यानी कि महंगे हो गए, मोटे हो गए, तो क्या IAS 41 लगेगा? जी बिल्कुल। वो जो ईयर एंड के ऊपर हम गेन की कैलकुलेशन करते थे। लकड़ियाँ मेरे ख्याल से कटी हुई पड़ी हैं वुड यार्ड में, IAS 2 लगेगा, IAS 41 नहीं लगेगा। लैंड है हमारी जिस पे हमने वेजिटेबल उगाने हैं, वेजिटेबल्स की बात नहीं हो रही, लैंड है जिस पे वेजिटेबल्स उगाने हैं, IAS 41 नहीं लगेगा। यार ये जो होता है ना cost of developing a new type of seed, तो ये सीड डेवलपमेंट असल में लैब में होता है और ये साइंसदान करते हैं और ये IAS 38 की चीज़ है, तो इसलिए इसके ऊपर आप IAS 41 नहीं लगाएंगे। सीड डेवलपमेंट का लफ्ज़ लिखा हुआ है, cost of developing a new type of seed which is resistant to tropical diseases, जो डिजीजेज से बचाएगा आपको। तो ऐसा डिजीज, ऐसा जो है सीड बनाना कहाँ काम होगा? फैक्ट्री के अंदर होगा या लैब के अंदर होगा या ज़मीनों पे होगा? लैब के अंदर, इसलिए इसको इंटेंजिबल कहते हैं। Okay, IAS 41 should be applied to account for the following. IAS 41 में इन चीज़ों की अकाउंटिंग होती हैं, शर्त यह है कि ये एग्रीकल्चरल एक्टिविटी हो रही हो। कहते हैं अज्यूम कर लो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी हो रही है, IAS 41 में इन चीज़ों की अकाउंटिंग होगी। बायोलॉजिकल एसेट्स की अकाउंटिंग बिल्कुल होगी IAS 41 में। Agricultural produce at point of harvest IAS 41 deal करेगा। कुछ गवर्नमेंट ग्रांट्स को IAS 41 डील करेगा, सबको नहीं करेगा। Land related to agricultural activity को IAS 41 डील नहीं करेगा। इंटेंजिबल्स को भी IAS 41 डील नहीं करेगा। IAS 41 is applied to agricultural produce before harvest, at harvest, after harvest या बिफोर, ड्यूरिंग, आफ्टर हार्वेस्ट। क्योंकि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बिफोर हार्वेस्ट अगर मैंगो लगे हुए हैं तो उनको तो मैंने बायोलॉजिकल एसेट का नाम दिया। ऑप्शन बी, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी में वो पिक्चर जहन में लेके आए, आ, गधे बड़े हो रहे थे, मिल्क प्रोड्यूस हो रहा था और चूज़े पैदा हो रहे थे, तो ये तीनों चीज़ें एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के डेफिनेशन में फॉल करती हैं, इसलिए ये हम टिक करेंगे C. Identify whether the following items should be accounted for under IAS 41। Dairy cattle, बिल्कुल जानवर तो IAS 41 में आएंगे। Milk at point of harvest भी IAS 41 में आएगा। चीज़ तो वो जो कॉलम बने हुए थे ना तीन, उसमें तीसरा कॉलम है, तो ये तो प्रोसेसिंग के बाद आएगा। Agricultural activity covers a diverse range of activities.
अच्छा, एक तो है आप जो है ना, आ, लॉजिक पे चलें, दूसरा है एग्रीकल्चरल एक्टिविटी की एग्जांपल्स ना स्टैंडर्ड में भी दी हुई हैं, वो अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे मिल जाएंगी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी, ये वाली, ये भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी की एग्जांपल्स हैं। ऑलमोस्ट इसने वही वाली टेस्ट की हैं। रेजिंग लाइव स्टॉक, खुद सोचें जानवर बड़े करना, IAS 41 लगे, ये एग्रीकल्चरल एक्टिविटी है। फॉरेस्ट्री बिल्कुल, लगाना दरख्त, ये भी IAS 41 लगेगा। यहाँ भी देख लें, इधर भी एग्जांपल्स दी थी, फॉरेस्ट्री, रेजिंग लाइव स्टॉक, ये वही वाली लिस्ट इसने वहीं से उठाई है। ये पैरा स्टैंडर्ड का 6 है। अच्छा, परनियल और एनुअल क्रॉपिंग, वही कुछ फसलें साल के अंदर कुछ साल से ज़्यादा बाद आती हैं। Cultivating orchards and plantations, plant लगाना और बाद में उनको कल्टीवेट करना, बिल्कुल ये सारा IAS 41 है, ये भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी है। Food processing agricultural activity, food को प्रोसेस करने का मतलब है जैसे मिल्क बन गया, अब उससे चीज़ बना रहे हैं, तो मिल्क से चीज़ बनाना क्या ये स-, कोई sale of biological asset type चीज़ है? क्या ये बेबीज पैदा कर रहे हैं? क्या ये उनसे कोई एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस बना रहे हैं या इन्वेंट्री पर पैदा कर रहे हैं? इसलिए इसको क्रॉस करेंगे। ये डेफिनेशन सिलेबस से निकल गई हुई है एक्टिव मार्केट की। पॉइंट एट, एन अंडरटेकिंग यानी या कंपनी या जो भी businessman should record a biological asset या agricultural produce only when control the asset, future economic benefits are expected, fair value और कॉस्ट कैन बी मेजर्ड। ये मोहतरम सीधा सीधा ना उसने टेस्ट किया था इनिशियल रिकॉग्निशन, ये वाला पैरा, पैरा 10। सर हमें कैसे पता चलेगा पेपर में? एंटिटी शुड रिकॉर्ड रिकॉग्निशन, ये तीनों शर्तें ठीक होंगी। प्लूटो ओन्ड 1 ईयर, अच्छा ये वाले जो सवाल होते हैं ना छोटे छोटे, इसमें बस एक ट्रिक होता है कि जो पिछले साल की वैल्यू दी हुई है क्या वो फेयर वैल्यू है या बैलेंस शीट वाली वैल्यू है, तो बस ये एक ट्रिक होता है थोड़ा सा। अगर पिछले साल की बैलेंस शीट वाली है तो कॉस्ट टू सेल माइनस हुई होगी, और अगर पिछले साल की फेयर वैल्यू है तो कॉस्ट टू सेल हम माइनस करेंगे। इन सवालों में बस ये ट्रिक है थोड़ा सा। Pluto Limited owned a 1 year old herd cattle on यकम जनवरी, recorded in balance sheet at 140। तो रिकॉर्डेड इन बैलेंस शीट का क्या मतलब है? ये already fair value minus cost to sell है। At year end the fair value of 2 year old herd of cattle is 170 million. अच्छा ये साल के शुरू में हमारा 1 ईयर का होगा ना, हाँ।
Cost to sell are estimated at 5 million. अच्छा, क्लोजिंग में उसने fair value minus cost to sell नहीं दी, क्लोजिंग में उसने फेयर वैल्यू अलग दी है और कॉस्ट टू सेल अलग दी है। अब सवाल की रिक्वायरमेंट वगैरह मैं ज़रा बाद में पढ़ता हूँ, मुझे बता दें ओपनिंग कितने हैं? 140, क्लोजिंग 165 और गेन। अब सवाल की ऑप्शंस देख लेते हैं। C option, revalue to one, revalue to 165, taking gain of 25 to P and L. Revalue to 160, taking gain to P and L. जी, ये MCQ भी ना उसने डिलीट कर दिया जो मैं दूसरा बता रहा था आपको, मुझे असल में मिल नहीं रहा था ये कल। Conditional grant, conditional grant record की जाती है,
जब कंडीशन
record the government grant only when the conditions are met. तो conditional grant related to biological asset is recorded as income when the conditions are met. पैसे आने जाने का ताल्लुक नहीं, जब कंडीशंस पूरी हो जाएं। और पॉइंट 13 पहले पढ़ता हूं मैं। Unconditional grant related to biological asset should be recorded as income. ना ना ना, जब रिसीव ना हो। Unconditional grant should be para 34 standard का, when the grant becomes receivable, जब ग्रांट रिसीवेबल हो जाए। 12, यहां तक कितने लोगों के पूरे मार्क्स थे? MCQ 13 तक, गुड। अ गेन और loss may arise on initial recognition of biological asset. कहते हैं बायोलॉजिकल एसेट को इनिशियली रिकॉर्ड करो ना, कभी गेन आ जाता है कभी लॉस आ जाता है। पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। जब आप परचेज करते हैं ना फिर तो लॉस ही आता है क्योंकि कॉस्ट टू सेल वगैरह डालनी पड़ती हैं, और जब बॉर्न होता है तो गेन आता है। अ गेन और loss may rise on initial recognition of biological asset because estimated cost to sell are deducted in determining fair value. कहते हैं कॉस्ट टू सेल माइनस की जाती है, ये भी एक वजह होती है गेन या लॉस आने की। हाँ बात तो सही कर रहे हैं। कहते हैं जब एक बेबी बॉर्न होता है तब भी गेन लॉस आता है, ये भी बात इसकी सही लग रही है। यार हार्वेस्टिंग के वक्त गेन लॉस तो आता है, लेकिन ना वो इनिशियल रिकॉग्निशन बायोलॉजिकल एसेट की पूछ रहा था। हार्वेस्टिंग होती है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की। ये थोड़ा सा ट्रिकी पॉइंट था एक इसमें।
हार्वेस्टिंग एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की होती है। और वो क्या पूछ रहा था? अच्छा, अगर उसका सवाल ये होता ना कि IAS-41 में कब गेन लॉस आता है, तो मैं फिर तीनों टिक कर देता, लेकिन अभी उसका सवाल क्या है? नहीं, उसका सवाल है initial recognition of biological asset. Okay, तो खत्म हो गए। 18 निकालें। A herd of 53 year old animal was held on यकम जनवरी 13। 3 साल के एनिमल है हमारे पास यकम जनवरी 13 को। कितने? 50। ओपनिंग बताएं, येलो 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 हाईलाइटर मैंने यूज किया है। 50 एनिमल है, कितने के? 32,000 के। जवाब
सोलह one six double zero double zero triple
16 ऑन यकम जुलाई 13, 10 3.5 year old animal were purchased for 40,000. 10 into 40,000.
four lakh.
साढ़े तीन साल वाला एनिमल यकम जुलाई 13 को 40,000 का। डुप्लीकेशन है ये, क्योंकि यार ये ऊपर दिया हुआ है इसने, यहाँ पे ये लाइन डुप्लीकेशन है, इस लाइन का हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। 4 साल वाला जानवर 40, भाईजान ये जब ख़रीदा था तो 3 साल का था, सॉरी ओपनिंग, ओपनिंग 3 साल का था, ये देखो ना, और परचेज साल के मिड में हुआ वो 3.5 का था, तो सारे आखिर में 4 साल के हो गए होंगे। तो क्लोजिंग आप निकाल लेंगे 60 into
Forty three thousand
2580, P and L balancing आ जाएगा, What ever it may be.
five eight zero.
सवाल की रिक्वायरमेंट थी पी एंड एल में क्या जाना है, ये तो रेपिटेशन है यार, ये तो अभी किया सवाल, ये असल में आई के पास पेपर में आया था और हमारी किताब में ऑलरेडी मौजूद था MCQs की आई के वाली में। Fazal Limited owns a herd of cows recorded at 36 million. इसे क्या मतलब लेंगे? रिकॉर्डेड एट 36 मिलियन, इसे फेयर वैल्यू लेंगे या fair value less cost to sell लेंगे? रिकॉर्डेड का मतलब है बैलेंस शीट में रिकॉर्ड हुआ हुआ है, तो इसको fair value less cost to sell assume करेंगे। तो ओपनिंग कितना हो गया? 36। एट 31 दिसंबर these cows have a fair value of and a commission of 4% would be payable upon sale. ये कौन सा कमीशन है? आउटफ्लो वाला या कॉस्ट टू सेल वाला? कॉस्ट टू सेल वाला। क्लोजिंग 50 into 96%, 48।
गेन कितना आ गया? ऑप्शन नहीं नहीं, ओसीआई में तो नहीं जाना ना यार, पी एंड एल में जाना है। ये ना ओसीआई इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, ओसीआई एक चीज़ होती है, ओसीआई में नहीं जाना गेन, गेन कहाँ जाना है? Option D. IAS 41 लगेगा अगर जानवरों की फेयर वैल्यू बढ़ रही हो, बिल्कुल लगेगा। लकड़ियाँ जो सेल के लिए रखी हुई हैं गोदाम में, inventory at point of harvest लगेगा IAS 41, लेकिन इस वक्त तो गोदाम में पड़ी हुई है तब नहीं लगेगा। Cost of developing a new type of seed IAS 38। Cost of making irrigation system having life of more than one, irrigation मेरे ख्याल से पानी छाने का कोई सिस्टम होता है और ये टेंजेबल टाइप कोई चीज़ होगी, ये, ये जानवर नहीं है, इरिगेशन सिस्टम तो कोई चीज़ होगी, प्लांट वगैरह जो, जो भी चीज़ें होंगी, तो ये IAS 16 लगेगा इस पर। और which two of the following treatments for recording a government grant related to biological asset measure at fair value are correct. Government grant के बारे में कौन सी चीज़ें करेक्ट हैं? Unconditional grant is recorded in P and L when and only when the grant becomes receivable. जी बिल्कुल, ये कनेक्ट नहीं है। अच्छा, तो अनकंडीशनल ग्रांट के ऊपर कब लगेगा? When it becomes receivable. An unconditional account is recorded in P and L when the grant is received. Receive, receive नहीं, पैसे मिलना जरूरी नहीं, अगर हुकूमत ने वादा भी कर दिया तो फिर आप बुक कर लेंगे उसको। Unconditional grant, conditional grant is recorded in P and L when and only when the conditions are met. When the conditions are met. When the grant is received, बात गलत है, क्लोज करो यार।